हेलो फ्रेंड्स, आज हम पहाड़ी नींबू का अचार बनाएँगे। तो इसे कुछ लोग पहाड़ी नींबू कहते हैं क्योंकि बड़ा होता है और कुछ लोग इसे गलगल कहते हैं। आप लोग क्या कहते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और इसका अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसका अचार बनाने के लिए जिन सब मसालों को हम डालेंगे तो उसको मैंने इकट्ठा कर लिया है। तो मैंने आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा राई ले लिया है और एक चम्मच सौंठ पाउडर ले लिया है और आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा जीरा ले लिया है और एक चम्मच मैंने सूखी हरी खड़ी धनिया ले ली है, एक चम्मच मैंने सौंफ ले लिया है और ये चिली फ्लेक्स है, इसको मैंने घर में बनाया है और इसको एक चम्मच ले लिया है और एक चम्मच मैंने सेंधा नमक ले लिया है और एक चम्मच काला नमक ले लिया है और दो गुड़ की बट्टी ले ली है। आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन हम दो बट्टी लिए हैं। गुड़ को हम बहुत बारीक तोड़ के डालेंगे। तो पहले चलिए हम नींबू को काटते हैं। तो हम नींबू का छिलका नहीं डालेंगे, छिलके हटा के अचार बनाएँगे। और आप छिलका सहित भी अचार बना सकते हैं, लेकिन छिलका सहित अचार बनाएँगे तो उसको गलने में समय लगता है क्योंकि इसके छिलके बहुत मोटे होते हैं। नींबू के छिलके हटा के बनाएँगे तो इसका अचार शाम को बनाएँगे तो सुबह आप खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसका अचार अचार कम ही चटनी जैसा लगता है ज़्यादा खाने में, बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार आप लोग बनाइए और ये सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। और नींबू में आप तो जानते ही हैं विटामिन सी से भरपूर है। और अब हम नींबू को पतले पतले टुकड़ों में काट ले रहे हैं ताकि ये जल्दी से गल जाए और मिनटों में बन जाता है इसका अचार। ज़्यादा कोई झंझट भी नहीं रहती है, ना ज़्यादा कोई ज़्यादा मसाले रहते हैं। बस इसको हम बारीक बारीक काट ले रहे हैं। और इसी तरह हम एक फाकी मैंने काट ली है नींबू के और इसी तरह हम सारे फाकी काट लेंगे और इसके बीज को भी हम निकालते जाएँगे क्योंकि इसके बीज नुकसान करते हैं। जितना नींबू फ़ायदा करता है उतना ही बीज इसके नुकसान करते हैं। तो इसके बीज हम आराम से निकालते जाएँगे चाकू से। और इसमें बीज ज़्यादा होते नहीं हैं, लेकिन तब भी कुछ तो रहते ही हैं, चार पाँच, उसको हम निकाल देंगे और अब सारे नींबू को इसी तरह काट लेंगे। ये देखिए मैंने सारे नींबू को एक बराबर साइज़ में काट लिया है और इसको अब हम साइड में रख दे रहे हैं। और हम जिन मसालों को भूनना है उनको हम भून लेंगे। तो इसमें जीरा, धनिया और सौंफ को भूनेंगे और राई को भूनेंगे नहीं, ऐसे साथ में पीस लेंगे। मिर्च पीसी हुई है। तो हम एक पैन गैस पर रख दिए हैं, पैन गर्म हो गया है। इसमें हम जीरा, धनिया और सौंफ डाल के भून लेंगे और इसको धीमी आंच पे भूनेंगे ताकि अच्छे से ये भुन जाए। और जब मसाले हल्का सा चटकने लगे तो समझ लीजिए भुन गए हैं। तो हम गैस बंद कर देंगे।
तो ये देखिए हमारे मसाले भुन गए हैं, इसका कलर भी चेंज हो गया है और हम गैस बंद कर दिए हैं और मसालों को हम रख दे रहे हैं ठंडा होने के लिए। और जब ये ठंडे हो जाएँगे तब हम पीसेंगे। तो जब तक हमारे मसाले ठंडे हो रहे हैं, नींबू को छील ले रहे हैं। तो मैंने जो नींबू के पतले पतले स्लाइस काट के रखे हैं उसको हम छील लेंगे। तो मैंने सारे नींबू को एक प्लेट में निकाल लिया है और दूसरी प्लेट में हम नींबू के छिलकों को अलग करके रखते जाएँगे। और जिस तरह हम काट रहे हैं इसी तरह इसके सारे छिलके को हटा देंगे। और मैंने दो पीस काट लिया है और इसी तरह हम सारे छिलके हटा के नींबू को अलग कर लेंगे। इस तरह छील कर नींबू का अचार बनाएँगे तो आप शाम को बनाएँगे तो सुबह खा सकते हैं, बहुत जल्दी ये गल जाएँगे। नहीं तो अगर छिलके सहित नींबू का अचार बनाएँगे तो पंद्रह दिन तो इंतज़ार ही करना पड़ता है। पंद्रह दिन में नींबू के छिलके गलते हैं तो फिर खाने में अच्छा लगेगा, नहीं तो ये अचार कड़वा लगता है। तो आप लोग इस तरह एक बार नींबू के छिलके को हटा के नींबू का अचार बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है और तुरंत आप खा भी सकते हैं। और ये चटनी के तरह भी इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम कुछ नींबू के छिलके को हटा लिए हैं और इसी तरह हम सारे नींबू को छील लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, मैंने सारे नींबू के छिलके को हटा लिए हैं और ये अलग अलग एक एक पीस है। देखिए छिलके हटने के बाद भी एकदम ये मैश नहीं हुए हैं। और इसको अब हम एक बाउल में डाल दे रहे हैं जिसमें हम अचार के सारे मसाले मिलाएँगे और जो इसमें रस भी निकलता है थोड़ा बहुत उसको भी हम डाल देंगे। और हम एक बाउल में सारे नींबू को डाल दिए हैं और हमारे मसाले भी अब ठंडे हो गए हैं तो हम इसको पीस ले रहे हैं मसाले को। मैंने धनिया, सौंफ और जीरा को एक छोटे से मिक्सी के जार में डालकर हल्का दरदरा पीस लेंगे। तो हम मिक्सी के जार में डाल दे रहे हैं और इसको हम फिर पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, मैंने मसाले को पीस लिया है और एकदम ही हल्का सा देखिए दरदरा जैसे मुझे चाहिए था उतना ही मैंने मसाला पीसा है, बहुत बारीक नहीं किया है। तो इसको हम अब रख दे रहे हैं साइड में। और अब हम सारे मसालों को नींबू में डाल के मिक्स करेंगे। तो पहले हम मिर्च पाउडर डाल दे रहे हैं और इसमें हम पिसा हुआ सरसों डाल दिए और सोंठ पाउडर भी डाल देंगे। और जो मैंने मसाले पीस के रखे हैं मिक्सी में उसको भी डाल देंगे। तो दो चम्मच हम मसालों को भी डाल दे रहे हैं।
थोड़ा सा कम लग रहा है, थोड़ा और डाल दे रहे हैं। और जो मसाला बचा हुआ है, इसको हम रख दिए हैं। किसी सब्ज़ी में इस्तेमाल कर लेंगे। अब इसमें हम सेंधा नमक डाल दिए एक चम्मच, क्योंकि नींबू खट्टा होता है तो इसमें नमक ज़्यादा पड़ता है। और सेंधा नमक के बाद हम काला नमक भी डाल दे रहे हैं। और गुड़ को मैंने खूब बारीक तोड़ लिया है ताकि ये जल्दी से गल जाए। और नमक पड़ा हुआ है और खट्टा है तो नींबू तो इसलिए जल्दी गल भी जाएँगे गुड़, लेकिन मैंने तभी बारीक को तोड़ दिया है। और इनको हम सबको बस मिक्स कर लेंगे और कोई ज़्यादा मसाले नहीं डालना है, बस तीन चार मसालों में हमारा नींबू का अचार बन के तैयार हो जाएगा। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, ये खट्टा मीठा अचार बन के तैयार होता है। और इसको कोई कह नहीं सकता ये अचार एकदम चटनी की तरह लगता है खाने में। जब ये गल जाता है तो और ही टेस्टी लगता है और जब ये गलेगा तो ये भी पानी छोड़ेगा तो जैसे इसमें काफ़ी रस भी हो जाएगा। तो इसका रस बहुत अच्छा लगता है खट्टा मीठा। इस अचार को पूड़ी पराठा या दाल चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और टेस्टी के साथ ही बहुत ही पौष्टिक अचार बनता है। तो एक बार आप लोग इस पहाड़ी नींबू के अचार बनाइए और इस समय ठंडियों में तो खूब मार्केट में आ भी रहा है तो आसानी से मिल भी जाएगा। मैंने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको रखने के लिए मैंने एक जार को अच्छे से धुल के और धूप में सुखा लिया है ताकि पानी ना रहे। अगर पानी रहेगा तो अचार ख़राब हो जाएगा। अगर पानी नहीं रहेगा तो ये अचार कभी नहीं ख़राब होगा, सालों चलेगा। और एक बार आप लोग बनाइएगा और घर में सबको बहुत पसंद आएगा। तो मैंने ये एक जार ले लिया है, इसको अच्छे से धुल लिया है, सुखा लिया है। इसमें अब हम अचार को रख देंगे और शाम को बनाएँ तो सुबह आप खा सकते हैं। फ्रेंड, और कांच के बर्तन में ही अचार को रखना चाहिए। प्लास्टिक के डिब्बे में रखेंगे तो अचार ख़राब हो जाता है। तो इसलिए कभी भी कोई भी अचार हो तो कांच के बर्तन में रखें, नहीं है तो चीनी मिट्टी के बर्तन में रखें, लेकिन स्टील के बर्तन में या प्लास्टिक के बर्तन में ना रखें, क्योंकि अचार ख़राब हो जाता है जल्दी। तो मैंने ये छोटे से जार में अचार को रख दिया है और ये देखिए जैसे जैसे गुड़ पिघल रहा है और नमक पिघल रहे हैं तो इसमें जूस बनता जा रहा है और ये अचार बहुत ही टेस्टी लगता है। अभी गुड़ पूरा पिघला नहीं है और अभी हम शाम को बना रहे हैं, सुबह तक सारे गुड़ पिघल भी जाएँगे और बहुत ही टेस्टी अचार बन जाएगा। आप सुबह इस अचार को आराम से खा सकते हैं। तो फ्रेंड, आप लोगों को हमारा ये पहाड़ी नींबू या गलगल का अचार बनाने का तरीका कैसा लगा? अगर पसंद आया तो मेरे इस video को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स करें, साथ में शेयर करें। Thank you.